मुझे किसी ने भेजा है, न मैं यहाँ आया हूँ। मुझे तो गंगा ने बुलाया है।
बनारस की चुनावी रैली में प्रधानमंत्री मोदी के इस संबोधन ने चंद साल पहले ही वहाँ के मतदाताओं पर जादू सा असर किया था। मोदी यहाँ के चुनावी विजय रथ पर सवार होकर देश के प्रधानमंत्री बन गए। गंगा की सफ़ाई को लेकर एक अलग मंत्रालय बना दिया गया। मंत्रालय के ज़रिए अरबों रुपए खर्च कर दिए गए, मगर गंगा मैली ही रही। अपनी लहरों में वो कचरा ही बहाती रही। जिन संतों ने इसके खिलाफ अनशन का रास्ता अपनाया, उनमें से ज़्यादातर ने अनशन करते हुए अपने प्राण त्याग दिए। अनशन की इस कड़ी में हरिद्वार के मातृ सदन के संत स्वामी आत्मबोध आनंद 133 दिनों से आमरण अनशन पर बैठे हैं। स्वामी आत्मबोध मोदी सरकार पर कुछ इस तरह आरोप लगाते हैं।
ये सरकार हत्यारा सरकार है। अब ये लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि किसी तरह मुझे यहाँ से उठा के ले जाए और मार दे।
मगर स्वामी आत्मबोध आनंद कहते हैं कि गंगा की सफ़ाई और उसमें आने वाली अड़चनों के खिलाफ जो आंदोलन चल पड़ा है, वो एक सिलसिला है जो मकसद पूरा होने तक उनके बाद भी जारी रहेगा।
तो ये आंदोलन खत्म नहीं होने वाला है। सब संत जो है तैयार है कि बलिदान गंगा जी के लिए बलिदान देने के लिए।
बिना कुछ ज़रूरी कदम उठाए सिर्फ़ पैसा बहा देने से गंगा की सफ़ाई मुमकिन नहीं। ये अनशन उन्हीं ज़रूरी कदमों को उठाए जाने की मांग करता है।
मुख्य गंगा ड्राफ्ट को लेके है, बांधों को बंद कराने के लेके है, खनन को हरिद्वार में रोकने के लिए।
गंगा की इन लहरों के पास सत्ता के आने जाने की अनगिनत कहानियाँ हैं, मगर इसे निर्मल बनाने के वायदे से मुकर जाने की मौजूदा सत्ता की कहानी ने स्वामी आत्मबोध आनंद जैसे संतों को अपने अनशन के ज़रिए सत्ता से मुठभेड़ करने की राह पर लाकर खड़ा कर दिया है। उत्तर प्रदेश के हरिद्वार से देवेश सागर के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, स्वराज एक्सप्रेस।